वेलकम टू आकास जीयस क्लासिस, आकास जीयस क्लासिस में आणका सवागत है दोस्तों, वही सरंकला जो हमारी यूपी टेट 2021 की सरंकला चल रही थी, मैं यूपी टेट प्रिविएस येर्स के जो कुसौन्स हैं, उनका सॉल्ब करवा रहा हूं, और ये आपके 2021 के यूपी टे संकलपना की व्याख्या सर्पर्थम की गई कोस्टन पढ़ लिया संपोशनी है विकास के संंकलपना की व्याख्या सर्पर्थम किसमे की गई है यह है प्रिशन तो यह होता है ना इसका मतलब है sustainable सब्सक्राइब नेवल डबल्ब्लमेंट यह होता है आपका समपोश्य विकास सब्सक्राइब डबल्मेंट अब यह होता क्या है समपोश्य विकास पहला यह जान लीजिए इसके बाद इसका उत्तर दीजेगा कि जो मानव है वो अपने चारो और के वातावरन या इन्वारिमेंट में जो भी इसकी सुविधा जनक चीजे हैं जो उसके लिए सुविधा दे रही हैं सोर्स हैं उनका वो अधिक्तम यूज कर रहा है अधिक्तम प्रयोग कर रहा है मानब अपने चारो और वातावरन से जो स्रोत रहें प्राकृतिक स्रोत उनका अधिक्तम प्रयोग कर रहा है ठीक है जो natural resources है उनका maximum use कर रहा है अब ऐसी दसा में होगा क्या कि ये जो प्राकृतिक source है कुछ निश्चित है यानि कुछ निश्चित ही तो है यह यह नॉन रिनवल एनरजी है यानि यह आने वाले समय में खतम हो जाएंगे तो आने वाली पीड़ी के लिए हम क्या छोड़के जाएंगे ठीक है तो हम प्राकृतिक सोर्सों का कुछ इस तरह से इस्तमाल करें कि परियावरण को भी कम नुश्चान हो और हमारा भी फाइदा हो जाए यही आपकी समपोषणिये विकास की संकल्पना ठीक है और आने वाली पेड़ी के लिए भी कुछ रहे जाए तो यह क्या राय है समपोषणिये विकास के संकल्पना की व्याख्या सर्परत्म किसमें की गई है तो इसका राइट एंसर है ब्रूट लेंट कमिशन रिपोर्ट में संपोषणिय विकास के संकल्पना की व्याख्या की गई है ठीक है यह इसका सही उत्तर है आगे चलते हैं अगले प्रसन पर प्रसन संके 132 है दोस्तों निम्न में से किसे भारत का रास्ट्रिय जलिये जीव कहा जाता है ठीक है यह तो बड़ा ही सरल प्रसन है तो इसका सर उत्तर होगा डॉल्फिन गैंगेटी का जो है भारत की रास्ट्रिय जलिये जीव कहा जाता है डॉल्फिन गेंगटी का जो गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन है परसंद संख्या 133 है किस वर्ष बन संरक्षन अधिनियम पारित किया गया ये बड़ा ही important questions होते हैं इस तरह के और आने वाले 2021 के यूपिटेट में भी एक परसंद आएगा ठीक है तो मैं आपको बता दू बन संरक्षन अधिनियम जो पारित किया गया था वो पारित किया गया था 1980 में कब पारित किया गया था बन संरक्षन अधिनियम 1980 ये इसका सही उत्तर है 100% करेक्ट उत्तर है 1980 में बन संरक्षन अधिनियम पारित किया गया था तो फिर और आप ऐसा नहीं है कि ये जो प्रसंद आया है यही आजाए एक्जाम में यहां इसके आधार पर आएंगे मैं आपको बता दूँ आप तयार कर लिजेगा उननीच्सेड़ वात्तर में इन्हें नोट करली ज आप यतने भी यूपिटेट के चात्रे और सजी्ट के चात्रे वहों बी है क्योंकि ये प्रसंद वहां आ सकता रहकिकृत 1972 में आया था वन्य जीवन संरक्षण अदिनियम, यें ये regional संरक्षण अधिनियम अगर इस से आ जाए तो आपको 1792 करना है ठीक है वन जीवन संरक्षन अधिनियम और ये प्रसंद था वन संरक्षन अंतर कर लीजेगा ठीक है तो प्रसंद ऐसे आ सकते हैं और भी मैं आपको बता दूँ जितने भी हैं फिर है आपका परियावर्न संरक्षन अधिनियम परियावर्न संरक्षन अधिनियम तो परियावर्न संरक पर्यावन सर्रक्षण अनदियम, इताम में इंपॉर्टन थाहा, ठीक है तीन तयार हो गई आपके। कि सबको पता है तो जैन विविदता अने भी आया एक जल्छ थेर भी घंप अ मैं यसाल हजार दो में बाइविक्षटी है तो इस तरह से चार आपके तयार हो चुके हैं अगला चलते हैं राष्ट्रिय जलनीती अगर ये प्रसन आ जाए राष्ट्रिय जलनीती किस वर्स आई राष्ट्रिय जलनीती जलनीती तो राष्ट्रिय जलनीती सन 2002 में आई ठीक है दोस्तो राष्ट्रिय जलनीती अगला है नेक्स्ट है आपका राष्ट्रिय जलनीती होगी अब आगे राष्ट्रिय परियावरन नीती ठीक है राष्ट्रिय परियावरन नीती तो राष्ट्रिय परियावरन नीती जो है यह आती है आपकी 2004 में कमाती है 2004 में अगला है आपका बन अधिनियम सिर्फ बन अधिनियम कहना हूँ में परसन को ध्यान रखेएगा बन सनलक्षन नहीं कहना हूँ बन अधिनियम तो बन अधिनियम आया 2006 में और बन सनलक्षन अधिनियम कवाया 1980 में अंतर कर लिजेगा आप अब है आपका जल प्रदूसन निवारण एवं नियंत्रन अधिनियम थोड़ा बड़ा है याद रखेगा जल प्रदूसन जल प्रदूसन निवारण एवं नियंत्रन अधिनियम ये आया दोस्तों कब आया 1974 में 1974 में ठीक है जल प्रदूसन निवारण एवं नियंत्रन अधिनियम नियंत्रन आया नेक्स्ट आपका वायू प्रदूसन निवारण एवं नियंत्रन ये आया आपका 1981 में 1981 में तो मैंने आपके सब तयार करवा दिये अब आपके उपर बात है कि इन में से एक प्रसंद आपकी एक्जाम में आने वाला है कॉस्टन नंबर 134 134 और एक बात बता दू कॉस्टन पेपर सॉल्व करवाते करवाते सिच्छकों को इतना अनुमव हो जाता है कि उन्हें पता होता है कौन सा प्रसंद आने वाला है निमलखित में से कौन सा हरित ग्रह प्रवाव गैस नहीं है इस सीदा सीदा प्रसंद पूछ रहा है आपसे कि इन में से कौन सी हरित ग्रह गैस नहीं है सीदा सीदा बताईए आप जानी ग्रीन हाउस गैस नहीं है ठीक है तो ग्रीन हाउस गैस आप जानते हैं कौन सी होती हैं हमको पता है मी आपकी है नहीं पूछ घास ठीक है और नैट्रोजट एक्मोसफेर में c8% परसंट पाई जाती है ठीक है और एक बात बता दू और ग्रीन हाउस गैस जो है नाइटरस अकसाइड भी ग्रीन हाउस गैस है और जो आपका जलवास्फ जो होता है वो भी आपका ग्रीन हाउस गैस में आता है यानि हरित ग्रेग गैस में जलवास्फ तो आपके तयार हो गए कारवन डायोकसाइड और आपका N2O, Nitrous Oxide और जलवास्फ यह सभी की सभी हरित ग्रहेग गैस हैं यानि ग्रीन हाउस गैसे हैं ठीक है बाकी आप प्रसंद संक्या 135 पर चलते हैं निम्लिखित मेंसे कौन सी मृद्दा संरक्षन की विधी नहीं है यानि मृद्दा को आपको संरक्षन करना है मिट्टी का आपको संरक्षन करना है तो मिट्टी का संरक्षन कैसे करोगे बताई हाँ फसल चक्र यानि एक फसल के बाद दूसरी फसल ठीक है यानि जैसे मैंने ग फसल चक्र को अपनाईए, जैसे आपने गियों की फसल की, तो next year आप गियों की फसल मत करिए, किसी और चीज की फसल करिए, वो होता है फसल चक्र, इससे मिठी की बजाओ छमता बढ़ी रहेगी, तो यहां नहीं है पूछ रहा है, तो है कौन से फसल चक्र है, जैविक खाद आप ठीक है, जैविक खाद तो आप जानते ही हो, ठीक है, तो जैविक खाद आप अपनाईए, जो हाद बना हुआ खाद होता है, जैसे गोवर है, ठीक है, कचड़ा है, उन्हें खटा करिए, वो जैविक खाद हो जाएगा, फिर कौन सा, मृद्दा परतन को रोकना, मृद नासक रसाइन तो कीट नासक रसाइन जो है कभी भी मृद्दा संरक्षन की विधी नहीं हो सकती है I hope you will understand that next question we will move on to 136 136 में प्रिशन पर हम चलते हैं दोस्तों उलंपिक खेलों का आदर्स वाकर क्या है आपके सामने बहुत यहां कहां कहां से आ जाते हैं एक्जाम में तो ऐलम्पिक खेलों करेंट का कुश्या से हैं यह वैसे वादर्स वाकर यह तो आप याद रखिये गढ़ा ओल्टियों गैस इटिएस और फो डियूस ठीक है अब जब हम उलंपिक खेलों की चर्चा करी रहे हैं तो मैं आपको बता दूंति खेलों में 5 वले होती हैं पांच ऐसे इस तरह से गुलाक सरकल टाइप में 5 बॉल नहीं होती है अपने अगर उलंपिका का सुभण कर देखा एक दो、तीन चार पांच होगी जो पांचे बॉल हैं इनका कलर होता है यह वाली लाल रंगी होती है कोई भी लाल ले लो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है इसे नीला यानि इसे ब्लू दे दो यानि रेड ब्लू उसके बाद ग्रीन फिर यल्लो और फिर ब्लैक ठीक है तो यह पांच कलर हो गए आपक ठीक है लाल नीला हरा पीला और काला अब यह ऐसी होती क्यों है यह जो पांच वॉले हैं ना उलम्पिक खेलों की में जो प्रतीक है यह जो है ना यह पांच महादीपों को दिखाता है बच्चों पांच महादीपों को दिखाता है दोस्तों पांच महादीप जो हैं ठीक है पांच महादिपों को five continental है उनको दिखाता है ठीक है पांच महादिप आपको I hope इतना तो मैं अमीद करता हूँ आपको पता होगा पांच महादिप कौन से है ठीक है कमेंट कर दीजिएगा तो आगे आप समझ के होगे फिलहाल ओलंपिक जो हैं अभी खतम हुए हैं तेज जु इंपोर्टेंट है तेज जुलाई से आठ अगस्त के बीच खतम हुआ है 2021 यह कहां पर हुए थे टोकियो टोकियो कहां पर है जापान में ठीक है अब मैं आपको बता दूँ प्रसन यहां से आ सकता है कि टोकियो ओलंपिक में भारत का इस्थान कितना था तो भारत का इस्थ सिकता आया गया था ठीक है बाकी दो सिल्वर मेडल थे हमारे पास ठीक है दो सिल्वर बैडल एक लौवलीना बॉर्गिन जो की क्या है बॉक्सर हैं दूसरा आपका रवी कुमार धहिया जैंनोंने 57 किलोग्राम बर्ग में रैसलिंग में उन्होंने गो वह है जीता था एक और आपके आये थे चार ब्रॉंज मेडल चार ब्रॉंज मेडल आये थे हमारे पास ठीक है तो ब्रॉंज मेडल में आपको पता है जो हमारे रेसलर थे उन्होंने बजरंग पुनिया ने ब्रॉंज मेडल जीता था ठीक है और आयो वाकि आप सेर्चच कर लिए या कमेंट कर देडिए आ कि और तीन कौन से ऐसे व्यक्ति थी जिन्हों। प्राँज मैडल जीता था। साइद मैंने दोस्तों कुछ कैलत बताया है। उसे क्रेक्शन कर ली जाया लावलीण व्बार्गेन ब्राँजमेडल जीता था दीपक कुमार धहिया ने भी सिल्वर मेडल जीता था लेकिन जो आपकी मीरावाई चानू थी उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था तो जो दो सिल्वर मेडल थे वो मिले थे एक था मीरावाई चानू के लिए और एक था आपका रवी कुमार धहिया जो लावलीना है अब आपके लिए बता दूँ दोस्तों प्रावल्बियर यह है कि ऐलंपिक में कुस्टन यहां से भी यह A और वो होगा सन 2024 में कब होगा सन 2024 में होगा आने वाला अगला उलम्पिक ठीक है फिर 2024 के बाद 2028 में उलम्पिक होंगे यह होंगे लॉस एंजल्स यूएसे लॉस एंजल्स कहां पर यूएसे यानि अमेरिका 2028 में यह होंगे फिर अगले उसके नेक्स्ट बाद होंगे आपके बाद 2028 के बाद चार साल एड़ कर दो 2032 में तो यह होंगे आपके ब्रिस्वेन में कहांपे होंगे ब्रिस्वेन यह सेडूल आ चुका है आप इन्हें तयार कर लीजेगा अब एक बच्चा कह रहा है सर्थ 2021 के बाद चार साल एड़ करेंगे तो इसमें 2025 में होने चाहिए ना उलम्पिक 2024 में क्यों हो रहे हैं क्योंकि यह जो हमारे 2021 के ऑलम्पिक थे यह 2020 में होने थे कोविट-19 के कारण एक साल डले हो गई इसलिए ऐसा हुआ है ठीक है बाकि आने वाला जो सेडूल है वो सेमी सेम है थेंक्यू वेरी मच्छ